So अगर एग्जिस्टिंग नेट वर्किंग कैपिटल जो है, एग्जिस्टिंग नेट वर्किंग कैपिटल कहने का मतलब है कि नेट वर्किंग कैपिटल होती क्या है, यानी कि जो आपके एसेट्स जो हैं एक्सीड कर रहे हैं लाइबिलिटीज के ऊपर, तो current assets minus current liabilities, ठीक है, that is your net working capital. तो वर्किंग कैपिटल क्या है, करंट एसेट्स हैं, लेकिन नेट वर्किंग कैपिटल क्या है, जब लाइबिलिटीज को आप उसमें से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं that gives you net working capital, ठीक है। तो यहां पर जो लॉन्ग टर्म आपके फंड्स हैं जो एक्सीड कर रहे हैं लॉन्ग टर्म यूजेस से, उनको भी आप करंट एसेट्स की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं ना, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म फंड्स हो गए, यानी यानी कि जो ऑन फंड्स हैं या फिर जो अपने टर्म बोरोइंग्स कर रखी हैं जिसे आप करंट एसेट्स को फाइनेंस कर रहे हैं, अगर आपकी नेट वर्किंग कैपिटल जो है वो आपके टोटल करंट के 25% से ज्यादा है तो आपकी Current Ratio क्या होगी, 1.33:1 से ज्यादा होगी। सिंपल सी चीज है, सिंपल मैथ्स है। Current Ratio क्या है, current assets divided by current liabilities, okay. तो कहने का मतलब है कि अगर आपके जो लॉन्ग टर्म फंड्स हैं जिनको आप इस्तेमाल कर रहे हैं करंट एसेट्स के तौर पर, तो इसमें कौन कौन सी चीजें आएंगी लॉन्ग टर्म फंड्स में, जो आपके ऑन्ड फंड्स हैं या फिर आपने जो टर्म बोरोइंग कर रखी है जो कि अवेलेबल है for the financing the current assets, अगर ये आपके नेट वर्किंग कैपिटल जो है ये एक्सीड करती है 25% से, तो आपकी जो Current Ratio है that will be more than the 1.33:1। तो इस तरह के जो इंडस्ट्रियल यूनिट है जिनकी जो पास्ट परफॉर्मेंस रिकॉर्ड अच्छा रहा है एंड जिनकी Current Ratio भी बेहतर है। अब 1.33:1 क्या है, ये एक बेंचमार्क रेशियो है, एक बेंचमार्क है फॉर द Current Ratio. तो आपकी Current Ratio भी बेहतर है एंड आपकी परफॉर्मेंस भी बेटर है। तो यहां पर ऐसी जो इंडस्ट्रियल यूनिट्स रहेंगे इनको परमिट किया जा सकता है कि ये यूनिट से पैसे जो विड्रॉ कर सकते हैं फंड्स को एंड स्लिप बैक कर सकते हैं इन Current Ratio किसी स्पेसिफिक पर्पस के रिगार्डिंग। तो एक चीज दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, जहां पर यूनिट की जो पास्ट परफॉर्मेंस है वो भी बेहतर रही है, Current Ratio भी पहले अच्छी रही है, तो वहां पर ऐसे यूनिट्स को अलाउ किया जा सकता है कि वो अपनी Current Ratio को स्लिप बैक कर सकते हैं। स्लिप बैक करने का मतलब क्या है कि कम कर सकते हैं, यानी कि वो विड्रॉ कर सकते हैं फंड्स को जैसे स्पेसिफिक पर्पस के लिए, जिसके साथ उनके जो सर्टेन पर्पसेस हैं वो भी सॉल्व आउट हो जाएंगे। लेकिन इस चीज को इंश्योर करना जरूरी है, इट शुड बी इंश्योर्ड कि जो विड्रॉल ऑफ फंड किया जाएगा वो उस एक्सटेंट तक ही किया जाएगा कि जो आपकी Current Ratio है वो एटलीस्ट 1.33:1 रहे। Even after the withdrawal of the funds ये जो आपकी Current Ratio है ये कम से कम 1.33 जो हो मेंटेन्ड हो, इस चीज का ध्यान रखना जरूरी है। तो 1.33:1 क्या है आपकी बेंचमार्क रेशियो है, इसको तो आपने मेंटेन रखना ही रखना है, ओके। तो विड्रॉल जो किया जा सकता है फंड्स का वो किस पर्पस के लिए किया जा सकता है, let us look into it.